गरेलू टीफ आप दे रोजाना की तरह आज भी तीन गरेलू टीफ जानेंगे तो देर किस बात की आईए सुरू करते हैं चावल पकाने से पहले यद चावल नमक के पानी में अच्छे से भिगो दें तो चावल सफेद बने रहेंगे और एकदम खिल उठेंगे कूकर में चावल पकाते समय उसमें कुछ बून निम्बू के रस और अद्रक के रस डालें चावल का सफेद रंग एकदम से खिल उठेगा और चावल खाने में भी एकदम स्वादिश्ट लगेगा यद निम्बू समय पर उपलब्द ना हो तो निम्बू की जगए आप डेसी घी की कुछ बून्दों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं नमबर त्री चावल को यद दुबारा गर्म करना पड़े तो आप चावल को बिना पकाय भी उसको गर्म कर सकते हैं इसके लिए एक बर्तन में पानी गर्म करें और उसमें कुछ बून्दे घी या कुछ बून्दे निम्बू के रश डाल दें और चावल उसमें डालकर तुरंट निकालकर छान लें इससे चावल गर्म हो जाएगा और चावल का स्वाद भी बढ़ जाएगा तो यद जानकारी उपयोगी लगी तो नीचे लाइक का बटन दिया है उसे दबा दें वीडियो को सेर जरूर करें और यद आप चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल पर और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो हैं उन्हें जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल